अज़ हम बात करेंगे फिशर पाइल्स एन फिशुला इन बीमारियों के बारे में तो पाइल्स क्या है हम अक्षर चर्चा करते हैं कि पाइल्स की शिकायद हो रही है फिशर की शिकायत हो रही है फिशुला की शिकायत हो रही है लेकिन हमें ये तीनों वर्स एक जैसे ही लगते है या situation मान लिजिए एक जैसे होती है तो आज हम इन तीनों को differential क्या क्या चीज़े उसको समझेंगे सो सबसे पहले शुरुवात करते हैं piles से piles का मतलब यह होता है कि जो lettering की जगा है वहाँ पे सूजन आती है veins में सूजन आती है जिस वज़े से lettering को बाहर आने में दिक्कत होती है अब इस piles के दो टाइप होते हैं एक होता internal piles एक होता external piles internal piles में veins जो कि विजुल या आपको मतलब आंखोंसे दिख नहीं सकते हैं लेकिन एक्स्टरनल पाइस में वही बात आपको हाथ से बाहर से फील हो सकती है अब यह हो गए उसके दो टाइप अच्छा, अब इससे क्या दिक्कत होती है? इससे जो दिक्कत होती है, देखे अगर pressure देना, strain देना बार-बार, या भूड होना, या फिर आपका lifestyle बराबर नहीं होना, या eating patterns के timing बराबर नहीं होना, या ज्याधा fatty food, या fast food ज्याधा खाने में आना, या जैसे मान दिज़र smoking ह आपकी जॉब जिसमें आपका एक्सराइज नहीं है वो भी इसके एक वज़े बन सकती है साथी साथ फाइबर का कम मात्रा में इंटेक रहना यानि कि आज कल हम देखते हैं कि लोग फुरूट्स ज्यादा नहीं लेते सैलर ज्यादा नहीं लेते या वाटर इंटेक उनका जादा यह इस्तमाल करना यह भी उन चीजों की रीजन बन सकता है जिसमें आपको पाइल्स फिशर यह फिश्युला की शिकायद हो सकती है अब इंटरनल पाइल्स के बारे मैं ने आपको बता एक्स्टरनल के बारे में बताया अब दोनों में मोशन अगर स्ट्रेंड करोग मोशन हार्ड आएगा तो रिपिटेडली वहां पर इंजूरी होगी जिसके वज़े से यह दिक्कत होगी इन शट जैसे वेरिकोस वेंस आपने देखे होंगे पैरों पर थाइस पर होते हैं हरे हरे कलर के उसी तरीके के वहां के जो एनल के जो वेंस है वो स्वेल हो जाते है और उसी का इंफ्लमेशन याने की सूजन की वज़े से वो जो एरिया है जिस में से लेटिन बाहर आएगा वो छोटा हो जाता है तो वहां पर आपको प्रेशर देना पड़ता है और उस प्रेशर की वज़े से वहां पर इंजूरी होती है इंजूरी होने की वज़े से वहा बैटने को दर्द होना और लेटरिंग को जाने के लिए भी डर सा महसूस होना कि वो जगा फट ना जाए अच्छा इसमें अगर एक तीसरा कंडिशन आता जिसमें थ्रॉम्बस फॉर्म होता है यानि कि रिपीटेड इंजूरी की वज़े से वहाँ पे खुन की गुटली जैस काम बन जाती है उसको थ्रॉम्बस फॉर्मेशन भी बोलते हैं अब हाला कि आपको इस बात से समझ में आ गया होगा कि जगा को नेरो होना और वहाँ पे सूजन आना या वो स्कीन बाहर से महसूस होना इस चीज को पाइल्स बोलते हैं आईए अब हम बात करते हैं फिशर के हैं उसी तरीके से लेटरिन के जो एनल एरिया है वहाँ पे क्रैक्स आते हैं जिस वज़े से सबसे ज़्यादा लेटरिन के बाद जलन होती है और उसी को बर्निंग या प्रिकिंग पेन बोलते हैं उसको फिशर बोलते हैं अब हाला कि फिशर की भी वही वज़े है जो आप को मैंने पाइल्स के अंदर बताई थी, repeated hard stool is the one of the reason, main reason for that fissure, ठीक है, अब बात करते है fistula की, fistula ये है, जिसमें long term आपको बार-बार उस anal area को injury होती है, injury होने के वज़े से वहाँ पे फोडे जैसा आता है, जिसके अंदर पस बनता है, और वो kennel form करता है, अंदर की तरब, उसको fistula बोलते हैं, अब देखिए, piles में swelling आएगी, torturous vein होगी, fissure में cracks आएँगे, fistula में पस बनके kennel form होगा, अब ये तीनों का difference है, very simple form, लेकिन एक बात को समझना बहुत जरूरी है, इस condition में, देखिए, कोई भी बीमारी, अगर initial phase में आप control करते हो, तो वो complex होके chronic disease create नहीं करेगे, in short, अक्सर patient हमें बोलते हैं, doctor साब, हमें किसी ने surgery बोली, fissula के लिए, pils के लिए, fissure के लिए, तो हमें क्या करना चाहिए, देखिए, अक्सर ये होता है, कि patient situation जैसे शुरुवात होती है, वो physician को visit नहीं करते हैं, वो अपने level पे कुछ ना कुछ experiment करते हैं, लेकिन अगर वो initial से ही खुद की तरफ ध्यान दे, एक homeopathic treatment, एक advanced way में अगर वो deal properly follow करें, तो उनकी ये जो बाकी के आने वाले future के complications से उसको आप avoid कर सकते, अच्छा, आप ये पूछेंगे कि, क्या fissure में, fistula में और piles में, surgery compulsory है, देखिए अब एक बात बताता हो, हर चीज का gradation होता है, first grade, second grade, third grade, अब इसके अंदर अगर मान लिजए आपको anal prolapse है, तो ऐसे situation में आपकी quality of life और future complication को रोकने के लिए, आपको surgery के लिए भी जाना पड़ सकता है, लेकिन अगर यही बात को अगर आप initial phase में properly handle करना शुरू कर देते हो, proper diet follow करते हो, proper exercise लेते हो, और आपका lifestyle उसी हिसाब से जैसे हम बता रहे हैं इस हिसाब से follow करते हो, तो आपके अंदर वो उस चीज़ तक जाने की जरुवत नहीं पड़ेगी, अब इसके अलावा आप यह पूछेंगे कि हाँ, होमियपैथे में इसमें कितने chances है, कि इस चीज़ के लिए किस हिसाब से recovery हो सकते, तो बिलकुल सही है कि हमियपैथे में इसका best solution है, because हमियपैथे यह ऐसा science है, जो human पर प्रूव करके बनाया गया है, यह ऐसा नहीं है कि animal पर प्रूव करके human को दिया गया हो, इसलिए यह human का human ने बनाये हुआ, human के लिए science है, यह इसकी सबसे पहली उपलब्दी है, दूसरा natural medicine से, तीसरा इसके अंदर quantity of medicine और quality of medicine से ज्यादा उसमें उसका potential को ज्यादा ध्यान दिया जाता है, जिसमें minimum medicinal dose में आपको maximum benefits मिलते हैं, और चोथी बात इसकी आदत नहीं पड़ती, अब आप यह सोचेंगे कि डॉक्टर साब हम अक्सर patients क्या बताते, मैंने surgery करवाई थी, मैंने यह procedure करवाया था, यहाँ पे जाके दाका बान लिया था, वहाँ पे जाके injection लिया था, लेकिन मुझे वापस हुआ, अब यह है actually सवाल, इसकी वज़े पता है आपको क्या है, इ किस वज़े से injury हो रही है, लेकिन आप क्या बोलते है, मुझे दर ठीक कर दो, मेरी सुजन ठीक कर दो, लेकिन आप यह कभी ने बोलते, कि डॉक्टर साब यह बार-बार क्यों हो रहा है, इसकी पीछे वज़े क्या है, इसके पीछे वज़े है आपकी motion का hardness, इसके पीछे व दोक्टर से जो जिन से आप treatment ले रहे हो, क्या वो सिर्फ आपकी injury को heal करने की दावाई दे रहे है, या फिर वो जो repeated condition याने की tendency form हो गई है, जिस वज़े से motion hardness आ रहा है, और उस हिसाब से आपको वहाँ पे injury होके दिक्कत हो रही है, आप सीधी सी बात में बताता हो, आपने गन्ना खा लिया, तो आपको mouth में cracks आते है, उस दिन आपको खाना खाने को दिक्कत होती है, वज़े क्या था कि mouth sensitive है कि गन्ना खाया है, ये point है, तो गन्ने की वज़े से mouth को injury होई, जिस हिसाब से आपको खाना तीखा लगने लगा, same motion hard होगा, तो आप कितनी बार भी surgery करव ये injection लिजे कोई भी चीज करवाईए, उसका आपको lifetime कभी भी effect नहीं मेरेगा, और repeated same attack ये जाके rectal cancer, rectal injuries, rectal prolapse, इन चीजों पे भी आपको complication face करने पड़ते हैं, इसलिए मैं हर बार patient को advice करता हूं, सिर्फ ध्यान देना जरूरी नहीं, वक्त पे ध्यान देना जरूरी है, because एक बार वक्त चले गया, फिर आपने कितनी भी कोशिश की, शायद आपको वो result ना मिले जिसके आप उम्मीद कर रहे थे, और शायद आप वहाँ पे land up हो जाएंगे, जिसके आपने कभी उम्मीद ही नहीं की होगी, So, डॉक्टर शेलेशन चेदे एडवांस होमियोपेथि क्लीनिक में, आपके पाइल्स, फिशर या फिशुला, इस तरीके की कोई भी आपको अगर दिक्कत है, या इसके अलावा और भी कोई दिक्कत है, ता आप हमें बिल्कुल विजिट कीजे, जैसे आप भी हमारे वीव के डिमन पर ये वीडियो बनाया, आप भी अगर ऐसा कुछ चाहते हो, कि आपको किसी बीमारी या किसी चीज़ के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो जरूर कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखे, हम पूरी कोशिश करेंगे आपके शंका समाधान को सॉट आउट कर ने की, थैंक यू सो मच पर वाचिंग वीडियो, थैंक यू